नमस्कार दोस्तों, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 10 दिसंबर 2022 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू समाचार पत्र से संबंधित प्रमुख आलेखों को आधार बनाकर हम चर्चा करेंगे। साथ साथ इसी चर्चा के आधार पर मुख्य परीक्षा के संबंधित प्रश्नों को हम उत्तर संरचना के रूप में चर्चा भी करेंगे। आज के समाचार विश्लेषण को प्रारंभ करते हैं और आज के अपने पहले आलेख को हम देखते हैं, expand the food safety net without any more delay. यहाँ पर आलेख में प्रमुख रूप से चर्चा ये की गई है कि भारत में जो भी एक तरह से खाद्य सुरक्षा दी जाती है, उस खाद्य सुरक्षा का जो नेट है, यानी उसका जो विस्तार है, उसको एक तरह से और ज़्यादा विस्तारित करने की आवश्यकता है। वर्तमान में जिन लोगों को खाद्य सुरक्षा प्राप्त हो रही है, अगर हम नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 की बात करते हैं, यानी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट 2013, तो इसमें जिन लोगों को इसका लाभ मिल रहा है इनकी संख्या बढ़नी चाहिए। उसके कारण क्या है, उन पक्षों को हम देखेंगे। और यह आलेख प्रश्न संख्या 8 पर है और सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में हम स्वास्थ्य के साथ इसको जोड़ सकते हैं, क्योंकि खाद्य सुरक्षा का प्रमुख रूप से जो पक्ष है वो कहीं ना कहीं पोषण के साथ में भी एक जुड़ा हुआ है। क्योंकि पोषण की स्थितियां अगर बेहतर रूप में आप करना चाहते हैं तो इसका सबसे मजबूत पक्ष ये है कि खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की जाए। और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून अगर हम 2013 की बात करें तो इस कानून को लाने का उद्देश्य यही था कि जो खाद्य सुरक्षा है उसको एक तरह से एक कल्याणकारी उपाय की जगह एक अधिकार के रूप में आगे बढ़ाया जाए। यानी भारत में कोई भी नागरिक है उसकी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करना ये सरकार के लिए एक तरह से एक आवश्यकता हो जाए और जो भी नागरिक हैं वो एक अधिकार के रूप में इसे प्राप्त करें, न कि एक कल्याणकारी उपाय के रूप में। तो इस रूप में आप देखें तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 ने एक क्रांतिकारी परिवर्तन किया खाद्य सुरक्षा की स्थितियों को लेकर। तो ये कल्याणकारी उपाय से हटकर एक अधिकार के रूप में जनता को दिया गया। इस कानून का प्रमुख रूप से लाभ आप देखें तो कोविड के समय में दिखाई पड़ा, जहां पर सरकार के आंकड़े ये कहते हैं कि लगभग 80 करोड़ लोगों को सरकार के द्वारा मुफ्त में राशन की सुविधाएं उपलब्ध कराई गई। और ये सरकार की तरफ से आप देखें तो महत्वपूर्ण मदद थी, क्योंकि बड़ी संख्या में लोगों के रोजगार छिने थे, आय के साधन कमजोर हुए थे। तो इस आधार पर अगर मुफ्त में राशन दिया जा रहा था तो जो भी एक तरह से खाद्य सुरक्षा की स्थिति है वहां पर सरकार काफी हद तक नियंत्रण करने में सफल रही। प्रमुख रूप से आप देखें इस कानून की अगर हम धारा 3(2 की बात करें तो इसमें प्रमुख रूप से जो पात्र परिवार हैं जिनको राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में एक तरह से खाद्य सुरक्षा दी जाती है, वहां पर ग्रामीण आबादी का 75% और शहरी आबादी का 50%, यानी आप कह सकते हैं कि लगभग 67% जो आबादी है भारत की उसको यहाँ पर खाद्य सुरक्षा दी जाती है। यहाँ पर आप ये भी ध्यान रखें कि अगर हम इस कानून की धारा 9 की बात करें, और ये सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो हमारा आलेख है वो इसी पर प्रमुख रूप से चर्चा कर रहा है। तो यहाँ पर धारा 9 जो इस कानून के अंतर्गत है उसमें यह कहा गया है कि जो भी एक लाभार्थी है वो लाभार्थी जनगणना के आंकड़ों के आधार पर एक तरह से निश्चित किए जाते हैं। तो जो भी जनगणना के आंकड़े होते हैं उनको एक तरह से जो प्रकाशित किए गए हैं उनको आधार बनाकर व्यक्तियों को चुना जाता है और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में उनको लाभ दिया जाता है। इसी के साथ साथ देखें, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने में भी इस कानून ने एक तरह से भूमिका निभाई है, क्योंकि इस अधिनियम के अंतर्गत जो राशन कार्ड जारी किए जाते हैं वो घर में 18 वर्ष या उससे अधिक आयु की जो सबसे बड़ी महिला है उनको एक तरह से घर में मुखिया की भूमिका में मानता है। इस आधार पर राशन कार्ड कहीं ना कहीं जो महिला है परिवार में उसके नाम से एक तरह से रहता है। ये महिलाओं को सशक्तिकरण देने की जो प्रक्रिया है उसको भी आगे बढ़ाने में मदद करता है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के अंतर्गत अगर हम कवरेज की बात करते हैं और पात्रता की बात करें तो प्रमुख रूप से आप देखें यहाँ पर अंत्योदय अन्न योजना और प्राथमिकता वाले परिवार, ये दो एक तरह से भाग होते हैं जिनको प्रमुख रूप से इस अधिनियम के अंतर्गत खाद्य सुरक्षा दी जाती है। अंत्योदय अन्न योजना लाभार्थी का मतलब ये है कि ये गरीबों में सबसे गरीब होते हैं, तो उनको एक तरह से पहचान की जाती है और उनको अंत्योदय अन्न योजना में एक तरह से राशन सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो जब हम अंत्योदय अन्न योजना की बात करते हैं तो प्रति माह प्रति परिवार 35 किलोग्राम खाद्यान्न दिया जाता है। इसके साथ साथ प्राथमिकता वाले जो परिवार हैं जिनको हम प्रायोरिटी हाउस होल्ड कहते हैं, उनको अगर हम देखें तो यहाँ पर प्रति माह प्रति व्यक्ति 5 किलोग्राम का राशन दिया जाता है। और आप कोविड काल में देखें तो सरकार ने इसको दुगना करके 10 किलो कर दिया था। और ये खाद्य सुरक्षा की स्थिति को कोविड काल में काफी हद तक बनाने में इसकी एक मदद मानी जाती है। यहाँ पर हम ये ध्यान रखें कि जो कवरेज है, जिसके बारे में अभी पीछे हमने चर्चा करी कि माना यह जाता है कि वर्तमान में अगर हम नीति आयोग की बात करें और 2011-12 का जो आंकड़ा लिया जा रहा है उस समय योजना आयोग कार्य करता था। अगर हम नेशनल सैंपल सर्वे की बात करें तो वो घरेलू उपभोग सर्वेक्षण का एक डाटा इकट्ठा करते हैं। इस सर्वेक्षण में ये देखा जाता है कि लोगों के द्वारा जो भी एक तरह से खाद्यान्न उपयोग किया जा रहा है उसकी स्थिति क्या है। तो ये जो एक तरह से आंकड़ा रहता है 2011-12 की अगर हम बात करें, इस आंकड़े का प्रमुख रूप से उपयोग करके जो पात्र परिवार होते हैं उनकी पहचान की जाती है। तो अंत्योदय अन्न योजना के लाभार्थी और प्राथमिकता वाले परिवार जो हैं उनके जो लाभार्थी हैं उनकी पहचान 2011-12 के इस आंकड़े के आधार पर की जाती है, जो काफी हद तक 2011 की हमारी जो जनगणना है उस आंकड़े से कहीं ना कहीं एक तरह से जुड़ा हुआ है। और सारा विवाद इसी आंकड़े को लेकर है, क्योंकि वर्तमान में इस कानून के अंतर्गत जो भी लाभार्थी हैं खाद्य सुरक्षा को लेकर वो 2011 की जनगणना पर कहीं ना कहीं आधारित हैं। आज अगर हम देखें तो 2021 की जो जनगणना है उसके आंकड़े कब आएंगे इसके बारे में अभी कुछ निर्धारण नहीं है।
तो अगर आंकड़े नहीं आएंगे तो पुराने आंकड़े के आधार पर अभी भी लाभार्थियों की संख्या की पहचान की जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट ने अगर हम देखें तो इस पर एक तरह से आपत्ति दर्ज कराई है। सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है कि अगर एक तरह से समय बीत चुका है और 10 साल का एक दशक का समय हो चुका है तो देश की जनसंख्या में एक वृद्धि हुई है और उस आधार पर अगर हम देखें तो देश की जनसंख्या अगर वृद्धि कर रही है तो जो लाभार्थी हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून में उनकी संख्या भी बढ़ी होगी। आप उसकी पहचान कीजिए। यहाँ पर हम ये ध्यान रखें, केंद्र सरकार की तरफ से यह कहा गया है कि पिछले एक दशक में अगर हम देखें तो लोगों के जीवन स्तर में सुधार हुआ है और इस आधार पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून में जो लाभार्थी हैं उनकी संख्या कुछ घटी होगी। ये सरकार का अपना अनुमान है, अभी इसके बारे में कोई वास्तविक स्थिति नहीं है, लेकिन भारत सरकार का ऐसा मानना है। आप इस कानून के अंतर्गत ये ध्यान रखिए कि किसी भी राज्य में कितने लाभार्थी होंगे, ये बात एक तरह से केंद्र सरकार बताती है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट में किसी भी राज्य में कितने लाभार्थी होंगे और परिवारों की पहचान करना और उनको एक तरह से राशन कार्ड जारी करना या जो राशन की दुकान है उनको लाइसेंस देना, ये सारा काम अगर हम देखें तो राज्य सरकार और संघ राज्य क्षेत्र की जिम्मेदारी है, ये केंद्र सरकार की जिम्मेदारी नहीं है। तो मान लीजिए अगर किसी राज्य में एक करोड़ लाभार्थी हैं तो ये एक करोड़ लाभार्थी की संख्या केंद्र सरकार बताएगी, लेकिन एक करोड़ लाभार्थी कौन-कौन होंगे ये निर्धारण करने के लिए जो मानदंड है वो राज्य सरकार बना सकती है। तो ये राज्य सरकार की अपनी जिम्मेदारी है। तो यहां पर आप देखें किसी भी राज्य के लिए लाभार्थियों की जो संख्या है वो केंद्र सरकार निर्धारित कर रही है, लेकिन केंद्र सरकार 2011 की जनगणना के आंकड़े का उपयोग कर रही है। नई जनगणना अभी हुई नहीं है और उसके आंकड़े कब आएंगे ये निश्चित नहीं है। तो क्या नई जनगणना के आंकड़े नहीं मिलेंगे तो ये जो संख्या है लाभार्थियों की ये क्या नहीं बढ़ेगी? इसी के ऊपर सारा एक तरह से विवाद है, क्योंकि माना यह जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट भी इस तरह से अनुमान लगा चुकी है कि जनसंख्या 10 साल में जो बढ़ी है उस आधार पर सरकार को कहीं ना कहीं एक नए आंकड़े जारी करने चाहिए और लाभार्थियों की संख्या बढ़ानी चाहिए। अब सरकार ये कह रही है कि लोगों के जीवन स्तर में वृद्धि हुई है तो लाभार्थियों की संख्या कुछ घटी होगी, लेकिन आप ध्यान रखें कि कोविड काल में, और ये आंकड़े वैश्विक अलग-अलग संस्थाओं ने भी दिए हैं कि भारत में बड़ी संख्या में लोग गरीबी रेखा से नीचे गए हैं। ये जो बात कही जा रही है कि पिछले दशक में जीवन स्तर में सुधार हुआ है, ये बात बिल्कुल सही है। जब हम जीवन स्तर की बात करते हैं तो प्रमुख रूप से इसे हम प्रति व्यक्ति आय के आधार पर मापते हैं, लेकिन आप ध्यान रखें ये एक तरह का औसत है और ये एक सामान्य सी बात है कि औसत के आधार पर आप सभी को बराबर नहीं आंक सकते हैं। जैसे अगर हम तीन व्यक्तियों की बात करते हैं, इनकी आमदनी 100 रुपए है, इनकी 50 रुपए, इनकी 10 रुपए। अगर हम यहाँ पर औसत निकाल कर देखें तो ये लगभग आपका तिरपन के आसपास है।
यानी इन तीनों व्यक्तियों को तिरपन रुपए मिल रहे हैं कम से कम। तो क्या ऐसा है? बिल्कुल नहीं है। केवल ए व्यक्ति को तिरपन रुपए या उससे ज्यादा मिल रहा है, बी को भी कम मिल रहा है, सी को तो बहुत कम मिल रहा है। तो औसत के साथ में सबसे बड़ी समस्या ये होती है, ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि पिछले एक दशक में भारत में लोगों की प्रति व्यक्ति आय बढ़ी है, जीवन स्तर में सुधार हुआ है, लेकिन जो उच्च वर्ग है या उच्च मध्यम वर्ग है या मध्यम वर्ग है उसमें ज्यादा सुधार हुआ हो। जो गरीब व्यक्ति है या गरीबी रेखा से नीचे हो सकता है उसमें उतना सुधार ना हुआ हो। तो औसत के आधार पर आप ये अनुमान नहीं लगा सकते हैं कि अगर प्रति व्यक्ति आय बढ़ी है, जीवन स्तर बढ़ा है, तो सभी को भारत में इसका बराबर लाभ मिला होगा। तो सरकार को यह तथ्य ध्यान में रखने की आवश्यकता है। तो जो समस्या है उसके समाधान के रूप में सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी कहा है कि अगर जनगणना के आंकड़े आपको देर में मिलने वाले हैं, समय पर नहीं आ रहे हैं, इसका एक समाधान ये हो सकता है कि आपके पास जो जनसंख्या के आंकड़े हैं उनमें आप कुछ अनुमान लगा लीजिए, कुछ एस्टिमेट कीजिए, जिसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन प्रोजेक्शन। तो आप भविष्य में क्या जनसंख्या हो सकती है उसका एक आंकड़ा या अनुमान लगा सकते हैं। आप भारत की जनसंख्या वृद्धि दर लगभग लगभग आपको पता है कितनी है, तो एक दशक में यानी 2011 से लेकर 2021 के बीच में जनसंख्या कितनी बढ़ी है इसका लगभग एक प्रोजेक्शन आप कर सकते हैं, वो अनुमान आप प्राप्त कर लीजिए और उसके आधार पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट में जो लाभार्थी हैं उनको आप निश्चित कीजिए। तो ये बात एक तरह से भारत सरकार अगर मानती है तो शायद आंकड़े बदल सकते हैं, अन्यथा अगर जनगणना का इंतजार किया जाएगा तो शायद बड़ी संख्या में लाभार्थी इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे। अब सरकार को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि अगर इस तरह के अनुमान की बात करें जनसंख्या की, तो ये आंकड़े सरकार के पास हैं। अगर हम भारत के रजिस्ट्रार जनरल की बात करें तो आधिकारिक जनसंख्या के जो अनुमान के आंकड़े होते हैं उनके पास उपलब्ध हैं। अगर हम 2021 की बात करें तो इसी आंकड़े का उपयोग करके सरकार जो लाभार्थी हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट में उनकी संख्या को बढ़ा सकती है। तो यहां पर सरकार को कहीं ना कहीं यह पक्ष देखना पड़ेगा, अन्यथा बड़ी संख्या में जो लाभार्थी इसमें शामिल होने चाहिए वो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट में जो खाद्य सुरक्षा दी जा रही है उस लाभ से अछूते रहेंगे। सरकार के द्वारा प्रति व्यक्ति आय या जीवन स्तर में सुधार का जो एक हवाला दिया जा रहा है वो स्थिति बहुत बेहतर नहीं है। सरकार को प्रमुख रूप से यह अनुमान लगाना पड़ेगा कि कोविड काल में स्थितियां खराब हुई हैं, गरीबी रेखा में ज्यादा लोग पहुंचे हैं, लोगों के आय स्तर में गिरावट आई है, और इसको भी अगर ध्यान में रखा जाए और सर्वोच्च न्यायालय ने जो सुझाव दिया है कि जनसंख्या के जो प्रोजेक्शन या अनुमान आपके पास हैं, जो भारत के रजिस्ट्रार जनरल के पास उपलब्ध हैं, उनका उपयोग कीजिए और नए रूप में एक तरह से जो संख्या हो सकती है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट में लाभार्थियों की वो जारी कीजिए। इससे जो लाभार्थी 80 करोड़ के आसपास है उनकी संख्या बढ़ सकती है और अनुमान है कि ये 90 करोड़ तक पहुंच सकती है। तो सरकार ने कोविड काल में आप देखें 5 किलो का राशन दोगुना करके 10 किलो कर दिया था। तो अगर सरकार यहाँ पर संख्या को 10 करोड़ बढ़ाती है तो वो सरकार के लिए सब्सिडी का बिल बहुत नहीं बढ़ाएगा।
क्योंकि आप जितना खर्च कर रहे थे 5 किलो उसका दुगना दे रहे थे कोविड काल में, तो सब्सिडी तो आपकी फूड पर पहले ही बढ़ी थी, लेकिन अगर आप संख्या बढ़ाते हैं और अभी 5 किलो ही देते हैं तो आपको उतना ज्यादा सब्सिडी बिल बढ़ाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कोविड काल में जितनी खाद्य सब्सिडी बढ़ी है उससे कम एक तरह से आप खर्च करके लोगों को अधिक संख्या में इस योजना में शामिल कर सकते हैं। तो ये सरकार को निर्धारित करना पड़ेगा, सरकार इसके लिए कब प्रयास करेगी। और वैसे आप ध्यान रखें, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना लागू है, उसके माध्यम से अब राशन कार्ड की पोर्टेबिलिटी है, कहीं भी आपका राशन कार्ड है और आप कहीं पर भी अपना राशन ले सकते हैं। असम एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना में शामिल होने वाला अंतिम राज्य था और यह सार्वभौमिक रूप में पूरे भारत में अब लागू है। और सरकार की तरफ से मेरा राशन ऐप जैसी सुविधाएं भी दी गई हैं, जिसके माध्यम से आसपास जो भी आपके राशन की दुकान है उसका अनुमान लगा सकते हैं आप कहाँ पर है, आपने कितना राशन लिया है, कितना आपका बचा हुआ है, वो सारा आंकड़ा इस मेरा राशन ऐप से मिल सकता है। सरकार सुविधाओं को बढ़ा रही है, लेकिन लाभार्थियों की संख्या को लेकर ये जो असमंजस की स्थिति है उसमें सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है, अन्यथा खाद्य सुरक्षा की जो बेहतर स्थिति कोविड काल में थी वो कहीं ना कहीं खतरे में आ सकती है। आज के दूसरे आलेख को हम देखते हैं, the G twenty can be the UN Security Council alternative, यानी संयुक्त राष्ट्र संघ की जो सुरक्षा परिषद है उसके एक वैकल्पिक कह सकते हैं साधन के रूप में क्या G20 उसका स्थान ले सकता है। और आप देखें महत्वपूर्ण बात यह है कि इस तथ्य की चर्चा तब की जा रही है जब भारत G20 की एक तरह से अध्यक्षता प्राप्त कर चुका है, क्योंकि आगामी 2023 में G20 का जो सम्मेलन है वो भारत में होने वाला है। तो यहाँ पर आप ध्यान दें कि अगर इस तरह की स्थिति बनती है तो क्या भारत के लिए बेहतर स्थिति होगी, और भारत जब G20 का अध्यक्ष है तभी इस तरह की स्थिति अगर बन रही है तो कहीं ना कहीं भारत के लिए ये एक तरह से महत्वपूर्ण स्थिति बनती है। यह आलेख प्रश्न संख्या 9 पर है और सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में अंतर्राष्ट्रीय संबंध से इसे आप जोड़ सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम दोनों समूहों की बात कर लेते हैं जिनकी हमें तुलना करनी है। एक तरफ हमारा सुरक्षा परिषद है, यानी संयुक्त राष्ट्र की अगर हम सुरक्षा परिषद की बात करें, और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हम बात करेंगे G20 की। तो दोनों का ढांचा देख लेते हैं तो हमें तुलना करने में आसानी होगी कि ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि G20 एक तरह से सुरक्षा परिषद के स्थान पर एक कार्य कर सकता है। तो अगर हम सुरक्षा परिषद की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर स्थायी और अस्थायी सदस्य होते हैं। अगर हम स्थायी सदस्यों की बात करें तो 5 होते हैं, यानी चीन, फ्रांस, रूस, यूके और यूएसए। और इन सदस्यों को अगर हम देखें तो वीटो पावर होती है, यानी कोई भी प्रस्ताव है इनके द्वारा अगर उसमें विरोध कर दिया जाता है तो वो प्रस्ताव गिर जाएगा, यानी वो आगे पारित नहीं हो सकता है, चाहे उसके लिए कितना भी समर्थन क्यों ना हो, दसों का समर्थन हो, 4 इनके द्वारा भी समर्थन दिया जाए, लेकिन एक अगर वीटो हो गया तो वो प्रस्ताव गिर जाता है।
तो यहाँ पर आप देखें जो अस्थायी सदस्य होते हैं वो दो साल के कार्यकाल के लिए रहते हैं। इसमें अफ्रीका महाद्वीप से तीन है, एशिया से दो, लैटिन अमेरिका से दो, पश्चिमी यूरोप और अन्य से आप देखें दो और पूर्वी यूरोप से एक। तो इस रूप में सुरक्षा परिषद का एक तरह से ढांचा रहता है। वर्तमान में आप देखें तो भारत भी सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के रूप में उपस्थित है। तो ये स्थिति क्या दिखाती है कि जो भी अलग-अलग कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के मामले होते हैं, वहां पर प्रमुख रूप से सुरक्षा परिषद के द्वारा एक तरह से अलग-अलग रूप में विचार विमर्श किया जाता है और इस पर प्रस्ताव भी पारित किए जाते हैं। और आप ध्यान रखें, संयुक्त राष्ट्र संघ की अकेली संस्था है जिसके द्वारा अगर कोई भी निर्णय लिया जाता है तो वो सदस्य देशों पर मानना उनके लिए बाध्यता बन जाता है, उसको उन्हें लागू करना ही पड़ेगा। ये अकेली संस्था है संयुक्त राष्ट्र संघ की जिसके आदेश मानने की स्थिति सभी देशों के लिए बनती है। तो इस रूप में आप देखें सुरक्षा परिषद का महत्व बहुत अधिक है। लेकिन सबसे बड़ी समस्या यहाँ पर ये वीटो पावर को लेकर है। अगर कोई प्रस्ताव आता है, जैसे सामान्य तौर पर आप देखें कि फिलिस्तीन को लेकर कई बार आप देखें कि अलग-अलग जो प्रस्ताव हैं वो लाए गए हैं सुरक्षा परिषद में, खासतौर से इजराइल को कटघरे में खड़े करते हुए। लेकिन उन प्रस्तावों को इजराइल के समर्थक अगर हम बात करें यूएसए, उनके द्वारा हमेशा गिरा दिया गया है। या इसी तरह से हमने मान लीजिए पाकिस्तान के विरोध में कोई प्रस्ताव लाया है तो चीन ने हमेशा उसका वीटो किया है। तो इस रूप में आप देखें कि वीटो पावर का उपयोग करके कई ऐसे मामले हैं जहां पर आसानी से एक तरह से प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पाती हैं। तो इस रूप में ये जो वीटो पावर की शक्ति है ये सुरक्षा परिषद में कहीं ना कहीं इन पांच देशों को बहुत ज्यादा शक्तिशाली बनाती है और अन्य देशों का जो मत है उसका महत्व शायद कम हो जाता है। तो ये सुरक्षा परिषद के साथ में एक बड़ी समस्या है। अगर अब हम G20 की बात करते हैं तो G20 अगर हम देखें तो इसका गठन 1999 में जब किया गया था तो उद्देश्य ये था कि उन्नीस सौ सत्तानवे में जो दक्षिण पूर्व एशिया यानी साउथ ईस्ट एशिया की अगर हम बात करें तो वहां पर जो एक आर्थिक संकट आया था उस संकट के बाद एक तरह से इसका गठन किया गया। और उद्देश्य क्या था कि दुनिया की जो बड़ी आर्थिक शक्तियां हैं उनको इसमें शामिल रखा जाए। तो अगर ये शामिल रहेंगे तो किसी भी तरह का आर्थिक संकट अगर दोबारा आता है तो उसका सामना बेहतर तरीके से हो सकता है और इस रूप में ये G20 का एक गठन माना जाता है। आप देखें 1999 से लेकर 2008 के बीच में इसका कोई सम्मेलन नहीं हुआ। आगे चलकर 2007 में जब अमेरिका में और खासतौर पर पूरी दुनिया में आप देखें वैश्विक आर्थिक संकट आया, अमेरिका में प्रमुख रूप से कैसे, वहां पर बड़े बैंक कोलैप्स हुए, बैंक डिफॉल्ट कर गए। आपने लेहमन ब्रदर्स का नाम सुना होगा। तो ये बड़ा जो आर्थिक संकट अमेरिका से शुरू हुआ वो पूरे विश्व में एक बड़े आर्थिक संकट के रूप में स्थापित हुआ। और इसी के प्रकाश में अगर हम देखें तो आगे चलकर 2008 से G20 की जो बैठकें हैं वो प्रारंभ की गई और जो इसमें सदस्य थे वो इसमें एक तरह से जो उनके हेड ऑफ स्टेट होते हैं वो यहाँ पर भाग लेते थे। और 2009 में निर्णय ये लिया गया कि इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहयोग करने के लिए एक प्राथमिक संगठन के रूप में मान्यता दे दी गई। तो इसका अगर हम प्रमुख रूप से स्थापना का उद्देश्य देखें तो बिल्कुल यहाँ पर स्पष्ट हो जाता है कि कहीं ना कहीं इसकी स्थापना का उद्देश्य बिल्कुल आर्थिक था, राजनीतिक उद्देश्यों को इसमें एक तरह से शामिल नहीं किया गया।
लेकिन अगर हम प्रमुख रूप से देखें, ये जो इस वर्ष 2022 में बाली में सम्मेलन हुआ है G20 का, उसके बाद की स्थितियों में आप देखें तो इसकी जो राजनीतिक एक तरह से स्थिति है उसको कहीं ना कहीं आगे बढ़ाने का प्रयास किया गया है। क्योंकि G20 की जो 2022 की बाली बैठक हुई है, तो यहाँ पर जो बाली डिक्लेरेशन था, बाली घोषणा थी, उसमें रूस यूक्रेन के विवाद के संदर्भ में बात भी कही गई है और ये कहा गया है कि हम इस प्रकार से व्यापार को बढ़ाएंगे, जलवायु परिवर्तन को रोकने का प्रयास करेंगे, सतत विकास को बढ़ावा देंगे, स्वास्थ्य, कृषि, ऊर्जा, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और एक तरह से भ्रष्टाचार की समाप्ति एक तरह से प्रमुख लक्ष्य रहेंगे। तो राजनीतिक रूप में अपने जो पक्ष हैं उनको भी G20 अब आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। और ये शुरुआत कब हो रही है? ये शुरुआत तब हो रही है जब भारत G20 की अध्यक्षता करने वाला है। तो अगर G20 का आर्थिक रूप में महत्व सबसे ज्यादा था और आर्थिक रूप में इसको स्थापित किया गया, इसका आप कारण यहां से देख सकते हैं कि G20 में 19 देश शामिल हैं और एक समूह के रूप में आप देखें यूरोपीय संघ शामिल है। तो यहां पर 19 देश हैं और साथ में यूरोपीय संघ। महत्वपूर्ण बात, यहां पर आपको विकसित देश दिखाई पड़ेंगे। जैसे अगर हम यूएसए की बात करें, यूके की बात करें, फ्रांस, जर्मनी की बात करें तो विकसित तो हैं ही, साथ साथ अगर हम भारत की बात करें, चीन की बात करें तो यहां पर विकासशील देश भी शामिल हैं। तो ये एक अनूठा मंच है जहां पर विकसित और विकासशील दोनों अर्थव्यवस्थाओं को शामिल रखा गया है। और G20 के अगर हम कुल सदस्यों की बात करें तो विश्व की जीडीपी का पिचासी प्रतिशत ये बनाते हैं और साथ साथ विश्व में जितना व्यापार होता है उसका पिछहत्तर प्रतिशत, और दुनिया की अगर हम जनसंख्या की बात करें तो दो तिहाई यानी लगभग आपकी 67% जनसंख्या इन एक तरह से G20 के देशों में रहती है। इस आधार पर आप कह सकते हैं कि आर्थिक रूप में इसका जो महत्व है वो उसको राजनीतिक महत्व भी दिलाने का काम करता है। अगर आप दुनिया में आर्थिक संकट को हल करने के लिए आपस में G20 के माध्यम से सहयोग करते हैं, दुनिया का पिचासी प्रतिशत जीडीपी आपके पास है, तो उसी आधार का उपयोग करके राजनीतिक समस्याओं का समाधान क्यों नहीं हो सकता है। इसी बात को अगर हम देखें तो वर्तमान में आगे बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। और जो आर्थिक आंकड़े आप देख रहे हैं और जो जनसंख्या इन देशों में रहती है, उससे आप बिल्कुल अनुमान लगा सकते हैं कि G20 सुरक्षा परिषद जो अभी काम नहीं कर पा रहा है, उस तरह के काम करने की स्थितियों में पूर्णतः सक्षम है। अगर ये प्रक्रिया आगे बढ़ती है तो यहाँ पर G20 का जो महत्व है वो अगर हम सुरक्षा परिषद की तुलना में देखें तो इस रूप में हो जाता है कि बहुत सारे ऐसे तथ्य हैं जो G20 को सुरक्षा परिषद की तुलना में ज्यादा बेहतर स्थिति में लाते हैं। सबसे पहला तथ्य यहाँ पर समानता का आधार है और बहुपक्षीय मंच है, यानी अगर हम 19 देशों की बात करें और यूरोपीय संघ की बात करें, सभी की बात का यहाँ पर बराबर मत है। ऐसा नहीं कि USA, UK, France, Germany, Japan इनको किसी तरह से यहाँ पर वीटो पावर है, बिल्कुल नहीं है। कोई भी छोटा देश है, अगर हम मान लीजिए यहाँ पर छोटे देश की बात करते हैं, अगर हम इंडोनेशिया की बात करें या मान लीजिए अगर हम बात करते हैं तुर्की की, मैक्सिको की, तो इन सभी की बात का भी यहाँ पर महत्व है। तो यहाँ पर वीटो जैसी स्थिति नहीं है, तो ये इस रूप में कहीं ना कहीं समानता को स्थापित करने का काम करता है। तो ये सुरक्षा परिषद की तुलना में बेहतर मंच है।
और जैसा हमने बात करी कि यूएसए या यूके जैसे विकसित देश भी हैं और भारत, दक्षिण अफ्रीका, मैक्सिको, चीन जैसे विकासशील देश भी हैं। तो दोनों अगर साथ में आते हैं, दुनिया की पिचासी प्रतिशत जीडीपी, पिछहत्तर प्रतिशत व्यापार और लगभग दो तिहाई जनसंख्या यहाँ पर रहती है, तो विश्व की किसी भी समस्या का, चाहे राजनीतिक हो चाहे सामरिक हो, उसका सामना करने की स्थिति इनके पास बनती है। और आर्थिक रूप में मजबूत तंत्र इनके पास है, ये हम आंकड़े से देख रहे हैं, क्योंकि पिचासी प्रतिशत जीडीपी इन देशों के पास है। बाली घोषणा के माध्यम से जो आर्थिक मंच है उसको एक राजनीतिक मंच देने का प्रयास किया जा रहा है। तो सुरक्षा परिषद में जो काम नहीं हो पा रहे हैं वो शायद यहाँ पर हो पाएंगे। कारण यही है कि चाहे आर्थिक रूप में देखें या जनसंख्या की बात करें, जितने विश्व की प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं हैं या प्रमुख शक्तियां हैं वो यहाँ पर शामिल हैं। तो अगर वो मिलकर काम करें तो वैश्विक किसी भी समस्या को, चाहे आर्थिक हो या राजनीतिक, उसको हल करने में पूर्णतः सफल हो सकते हैं। और आप देखें इसका एक पक्ष ये भी है कि अगर G20 में सहयोग की भावना बढ़ती है, विकसित और विकासशील सहयोग आगे बढ़ाते हैं, तो सुरक्षा परिषद में जो सुधार की बात की जा रही है, भारत जैसे देश यहाँ पर वीटो पावर के साथ में स्थायी सदस्य बनने का प्रयास कर रहे हैं और लंबे समय से, तो वो प्रक्रिया थोड़ी आसान हो सकती हैं। यहाँ पर वर्तमान में G20 की अध्यक्षता भारत के पास है, तो अगर हम G20 की अध्यक्षता के साथ में रूस यूक्रेन के विवाद को हल करने में कोई भूमिका निभा पाते हैं, क्योंकि अगर हम रूस की बात करें, यूक्रेन की बात करें, दोनों से हम बेहतर संबंध में हैं, तो हम एक मध्यस्थ के रूप में G20 का आधार बनाकर इस समस्या का अगर समाधान कर पाएं तो सुरक्षा परिषद के लिए हमारी जो स्थायी सदस्यता है उसका दावा उतना ही मजबूत हो जाएगा। तो भारत के लिए एक पक्ष ये भी है कि हम सुरक्षा परिषद में भविष्य के जो सुधार हैं वो G20 के आधार पर कर सकते हैं कि जिस तरह से G20 काम कर रहा है उसी तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ में जो सुरक्षा परिषद है उसकी स्थितियां बननी चाहिए। तो ये G20 का एक बड़ा महत्व यहाँ पर दिखता है, क्योंकि भारत के साथ आप देखें, चाहे हम ब्राजील की बात करें, दक्षिण अफ्रीका की बात करें, जापान की बात करें, बहुत से ऐसे देश हैं जो स्थायी सदस्यता के लिए प्रयास कर रहे हैं। तो वो स्थितियां आसान हो सकती हैं अगर G20 अपनी भूमिका को केवल आर्थिक पक्ष से हटाकर राजनीतिक पक्ष में मजबूत करता है। यहाँ पर जब हम इस आलेख की चर्चा कर रहे हैं तो हमें भारत के पक्ष को देखकर प्रमुख रूप से आगे बढ़ना है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध में कोई भी आलेख हम पढ़ते हैं, हमें भारत का जो पक्ष है वो भी देखने की आवश्यकता है। अगर हम G20 में देखें तो हम G20 के माध्यम से अगर किसी भी तरह से रूस और यूक्रेन का जो विवाद है उसको हल करने की स्थितियों में किसी भी तरह से प्रयास करते हैं और वो सफल होता है, तो उसकी संभावनाएं प्रबल क्यों हैं? क्योंकि आप ध्यान रखें, ऐतिहासिक रूप से सौहार्द स्थापित करने में वैश्विक स्तर पर भारत हमेशा सहयोग की भावना में रहा है। सुरक्षा परिषद की तरफ से अगर हम देखें, अलग-अलग देशों में जो शांति सेना भेजी गई है, भारत उसमें एक बड़ा भागीदार रहा है। तो उस रूप में स्थितियों को आसान करने में हमने हमेशा सहयोग किया है। भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप देखें, जब भी कोई विवाद की स्थिति रही है, हमेशा दोनों पक्षों में समाधान की स्थितियों को भारत ने आगे बढ़ाया है। जैसे फिलिस्तीन की बात करें तो फिलिस्तीन पर इसराइल के अगर एक तरफा हमले रहे हैं तो भारत ने हमेशा फिलिस्तीन की स्थापना को लेकर या फिलिस्तीन का जो आंदोलन था, जो यासर अराफात के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा था, हमेशा भारत ने उसको समर्थन दिया है। तो इस तरह की स्थितियां भारत को विकासशील देशों में एक महत्वपूर्ण भूमिका दिलाती हैं।
इसी के साथ साथ अगर हम देखें, अगर हम बात करते हैं गुटनिरपेक्ष आंदोलन की, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में प्रमुख रूप से भारत एक लीडरशिप की भूमिका में था। और अगर हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन की बात करें तो मिस्र का अरब देशों के साथ जो विवाद चल रहा था उसकी स्थिति में मिस्र को यहाँ पर गुटनिरपेक्ष आंदोलन से अलग करने की बात चल रही थी। तो मिस्र के अलग करने की स्थिति को भारत ने विरोध किया और वहां पर उसको शांत कराया। तो आप देखें मिस्र और अरब देशों के बीच में जो विवाद की स्थिति थी उसको हल करने में या स्थितियों को सामान्य करने में पूर्व में आप देखें भारत महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुका है। तो यहाँ पर इस तरह की स्थितियां भारत के साथ हमेशा रही हैं कि विकासशील देशों में भारत का एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है किसी भी समस्या के समाधान को लेकर। तो ऐसी स्थिति अभी भी आगे बन सकती है अगर हम G20 के माध्यम से प्रक्रियाओं को आगे बढ़ाते हैं। और जिस तरह से विकासशील देशों में हमारी छवि अच्छी है, हमें उनका समर्थन G20 में बड़े पैमाने पर मिलेगा। तो अगर राजनीतिक पक्ष G20 का बढ़ता है तो भारत इसके लिए समर्थन प्राप्त कर पाएगा और ये G20 की भूमिका को विस्तारित करेगा। क्योंकि आप ध्यान रखें, सुरक्षा परिषद में जब तक सुधार नहीं होता है, स्थायी सदस्य की वीटो पावर को लेकर कोई निर्णय नहीं होता है, तब तक जो पांच वहां पर शक्तियां हैं वीटो पावर के साथ, बिना उनकी सहमति के कोई प्रस्ताव पारित करना आसान नहीं है। लेकिन उसके विकल्प के रूप में अगर भारत अपने प्रयास को आगे बढ़ाता है, जब वो G20 की अध्यक्षता कर रहा है, तो शायद हम सुरक्षा परिषद के साथ में एक वैकल्पिक व्यवस्था में G20 को आगे बढ़ा सकते हैं और यह भारत को वैश्विक स्तर पर एक मजबूत आर्थिक और राजनीतिक शक्ति के रूप में स्थापित करेगा। साथ साथ आने वाले समय में जो भी सुरक्षा परिषद में सुधार है उसमें जब भी होंगे, भारत वहां पर कह सकते हैं अग्रणी रहेगा उस सुधारों में शामिल करने के लिए। यानी सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य के लिए भारत की जो दावेदारी है वो अपने आप मजबूत हो जाएगी। तो इन पक्षों को अगर हम ध्यान दें तो G20 को एक मजबूत विकल्प के रूप में अगर तैयार किया जाता है और भारत एक वर्ष की जो उसको अध्यक्षता मिली है G20 की, उसका उपयोग करता है, तो ये भारत के लिए सामरिक रूप में एक महत्वपूर्ण स्थिति बनेगी। आज के अगले आलेख को देखते हैं और ये आलेख प्रमुख रूप से संसद में कुछ लाए गए बिल के संदर्भ में है, जिसके माध्यम से चार राज्यों में अनुसूचित जनजाति यानी शेड्यूल ट्राइब की जो स्थिति है उसमें एक परिवर्तन किया गया है। इन चार विधेयकों के माध्यम से प्रमुख रूप से नई अनुसूचित जनजातियों को एक तरह से एसटी की लिस्ट में शामिल किया जा रहा है और ये चार राज्यों में किया जा रहा है, तमिलनाडु, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़ में। इसी प्रक्रिया में आप ध्यान रखें, ये जो विधेयक लाया जाता है इससे अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 जो है उसमें भी संशोधन किया जाता है और उस संशोधन के माध्यम से आप देखें एसटी की जो लिस्ट होती है, अनुसूचित जनजातियों की जो लिस्ट है, उसमें एक परिवर्तन होता है। तो अगर हम इन चारों बिल की बात करें तो तमिलनाडु में आप देखें नारी कोरवन और कुरविकरण, इन दोनों पहाड़ी जनजातियों को एसटी की लिस्ट में शामिल किया जाएगा। अगर हम कर्नाटक की बात करें तो बेट्टा कुरुबा को कर्नाटक में एसटी सूची में डाला जा रहा है और आप देखें इसके पहले कडू कुरुबा पहले से ही शामिल है।
आप देखिए, सामान्य तौर पर किसी भी जनजाति का जो नाम है देवनागरी में जब लिखा जाता है या बोला जाता है या उसका उच्चारण किया जाता है, उसमें जो अंतर होता है उस आधार पर कभी-कभी कुछ जनजातियों को एसटी का लाभ नहीं मिल पाता है। तो आप देखें, कडू कुरुबा पहले से ही शामिल है, लेकिन बेट्टा कुरुबा को शामिल करके ये इसका एक पर्यायवाची या दूसरा नाम है, तो उन जनजातियों को भी इसका लाभ एक तरह से दिया जाएगा। अगर हम शेड्यूल ट्राइब की बात करते हैं तो अनुसूचित जनजाति का ये जो लाभ है वो बेट्टा कुरुबा को भी कर्नाटक में अब मिलेगा। इसी तरह की स्थिति छत्तीसगढ़ में बनती है। और अगर हम भारिया भूमिया जनजाति की बात करें तो ये अनुसूचित जनजाति में शामिल है, लेकिन देवनागरी लिपि में इनके नाम या उच्चारण को लेकर जो समस्याएं हैं तो इस नए नाम को यहाँ पर शामिल किया गया है, जिससे कि भारिया भूमिया से संबंधित जो भी जनजातियां हैं वो एक तरह से जनजाति सूची में शामिल हो पाएं। इसी के साथ साथ हिमाचल प्रदेश में अगर हम सिरमौर जिले की बात करें तो ट्रांसगिरी का जो क्षेत्र है वहां पर हट्टी समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया है। तो ये चार जनजातियां अलग-अलग चार राज्यों में यानी तमिलनाडु, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जनजातियों की सूची में शामिल की जा रही हैं। आप ध्यान रखें, इस तरह के मिलान करने के लिए प्रश्न आपके एग्जाम में लगातार पूछे गए हैं। तो जनजातियां किस राज्य से संबंधित हैं, नवीनतम शामिल की जा रही हैं, तो आपको बिल्कुल ये पता होना चाहिए। यहाँ पर एक दूसरा पक्ष आपको जानने की जरूरत है कि जब अनुसूचित जनजाति की सूची में परिवर्तन किया जाता है तो आप ध्यान रखें, अनुसूचित जनजाति के संदर्भ में हमारा संविधान का अनुच्छेद 342 प्रमुख रूप से काम करता है। संवैधानिक रूप में अगर हम देखें तो राष्ट्रपति के द्वारा किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में कोई भी अनुसूचित जनजाति को उसका लाभ देने के लिए जो अधिकार है वो देने की स्थिति बनती है। और इसके संदर्भ में आप देखें, संसद में एक तरह से जो प्रस्ताव है वो विधेयक के माध्यम से पारित होता है, क्योंकि अभी हमने पीछे देखा कि जो हमारा अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 है उसमें संशोधन एक तरह से करना होगा, तो ये बिल संसद में पारित किया जाता है। क्योंकि इस प्रस्ताव में जो संशोधन होता है तो लिस्ट में नई एक तरह से जनजाति शामिल की जाती है। और आप ध्यान रखें कि संसद में ये पारित होने के बाद एक तरह से अंतिम रूप में ये जनजातियां सूची में मान ली जाती हैं और जो भी अनुसूचित जनजाति का लाभ है वो एक तरह से उनको मिलता है। किसी भी जाति समूह को अनुसूचित जनजाति का अगर दर्जा दिया जाता है तो कुछ मानदंड है, जैसे आदिम लक्षणों का संकेत मिलना, यानी अगर ऐसा सिद्ध हो पाए कि कोई भी जाति समूह प्रिमिटिव रूप में, आदिम रूप में एक तरह से निवास करता रहा है तो उनको अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिल सकता है। उनकी अपनी विशिष्ट संस्कृति हो, भौगोलिक अलगाव की स्थिति यानी जहां पर वो रहते हैं आसपास के क्षेत्रों से बिल्कुल अलग हो, बड़े पैमाने पर अन्य समुदाय के साथ वो संपर्क करने से पीछे हटते हो और पिछड़ेपन की स्थिति दिखती हो। ये सारे कारक अगर शामिल होते हैं तो किसी भी जाति को अनुसूचित जनजाति की स्थिति में डाला जा सकता है। आज के अगले आलेख को हम देखते हैं। BJP member moves private bill on UCC in Rajya Sabha, draws stiff resistance from opposition.
यहाँ पर अगर हम देखें तो प्राइवेट मेंबर बिल का मतलब होता है कि निजी सदस्य के द्वारा एक बिल यहाँ पर संसद में प्रस्तावित करना। और ये अगर हम देखें तो इसे लाया गया है प्रमुख रूप से यूनिफॉर्म सिविल कोड के संदर्भ में, यानी समान आचार संहिता के संदर्भ में। जब हम प्राइवेट मेंबर बिल की बात करते हैं तो सामान्य तौर पर यह होता है कि संसद में, चाहे लोकसभा की बात करें या राज्यसभा की बात करें, किसी भी तरह का बिल आता है तो किसी मंत्री के द्वारा सामान्य तौर पर लाने की प्रक्रियाएं रहती हैं। लेकिन मंत्री से अलग हटकर अगर हम देखें, किसी भी पार्टी के सदस्य के द्वारा अगर कोई बिल ऐसा लाया जाता है तो वो प्राइवेट मेंबर बिल के रूप में एक तरह से दर्जा प्राप्त करता है। अंतिम रूप में आप देखें तो इस तरह का कोई प्राइवेट मेंबर का बिल संसद में पारित हुआ हो तो यह 1970 में हुआ था, और जो बिल पारित किया गया था वो था सर्वोच्च न्यायालय आपराधिक अपीली क्षेत्राधिकार का विस्तार विधेयक 1968। तो आप देखें बड़ी संख्या में इस तरह के बिल पारित नहीं हुए हैं, कुल मिलाकर 14 हैं। उसमें से अगर हम 5 देखें तो राज्यसभा में पारित हुए हैं और 9 अगर हम देखें तो लोकसभा में प्रमुख रूप से पारित हुए हैं। तो इस तरह के जो बिल होते हैं, सामान्य तौर पर अगर किसी मंत्री के द्वारा बिल प्रस्तुत किया जाता है तो 7 दिन पहले उसे इसकी सूचना देनी होती है और उसके बाद ही वो संसद में रखा जाता है। लेकिन अगर हम प्राइवेट मेंबर बिल की बात करें तो आप ध्यान रखें 1 माह का यहाँ पर यह समय होता है। जो भी आपका सामान्य रूप में मंत्री के द्वारा प्रस्तुत बिल होगा, जो सामान्य बिल है, तो उसकी प्रक्रियाएं मंत्रालय के द्वारा की जाती हैं। लेकिन प्राइवेट मेंबर बिल का पूरा जो ढांचा या पूरा जो ड्राफ्ट है वो सदस्य के द्वारा ही एक तरह से बनाया जाता है। प्राइवेट मेंबर बिल अगर पारित होता है तो उसके लिए सामान्य स्थिति यही है कि जो भी पार्टी सत्ता में है उसका समर्थन इसको मिलना चाहिए, अन्यथा ये आसानी से पारित नहीं हो पाता है। अगर मान लीजिए कि जो पार्टी सत्ता में है उन्हीं के सदस्य के द्वारा लाया गया है प्रस्ताव, तो पारित होने की स्थितियां बेहतर हैं, क्योंकि एक तरह से बहुमत वहां पर रहता है। तो प्राइवेट मेंबर बिल के पारित होने में यह भी एक बड़ी स्थिति बनती है। अगर हम भारत में समान आचार संहिता की बात करें तो अलग-अलग जो धर्म है वहां पर जो भी अलग-अलग प्रथाएं अपनाई जाती हैं उनमें अंतर है। जैसे सामान्य तौर पर अलग-अलग धर्मों में अगर हम विवाह की स्थितियों की बात करें तो उनके अपने पर्सनल लॉ हैं। तो जैसे अगर हम हिंदू विवाह की बात करें या मुस्लिम विवाह की बात करें, उनके अपने पर्सनल लॉ हैं। हमारे यहाँ समान आचार संहिता की स्थितियां नहीं हैं। तो इस बिल के माध्यम से कोशिश ये की जा रही है कि भारत में अलग-अलग क्षेत्र में कोई भी एक तरह से जो नियम कानून लागू हो रहे हैं वो सभी धर्म या कह सकते हैं समुदाय के स्तर पर एक हो जाएं। इस प्रस्ताव को अगर हम देखें तो ये राज्यसभा में पारित जरूर हो गया है, लेकिन लोकसभा में जब ये पारित होने की स्थिति आएंगी तब ये देखने वाली बात होगी किस रूप में ये आगे पारित होगा। यहाँ पर हम ध्यान रखें 21वें जो विधि आयोग है उसके द्वारा भी स्पष्ट रूप से कहा गया था कि समान आचार संहिता प्रमुख रूप से आप देखें आवश्यक नहीं है और इसकी अभी उस रूप में आवश्यकता नहीं है। जैसा हमने अभी चर्चा किया, कुल मिलाकर 14 इस तरह के प्राइवेट मेंबर बिल हैं जो पारित हुए हैं। उनमें कुछ के अगर हम नाम देखें तो मुस्लिम वक्फ बिल उन्नीस The Indian Registration Amendment Bill 1955, the Parliament Proceedings Protection of Publication Bill 1956, the Code of Criminal Procedure Amendment Bill 1953 और the Women's and Children's Institution Licensing Bill 1954। तो ये आप देखें सामान्य तौर पर सभी लोकसभा में पारित हुए हैं। तो इस तरह के कुल 14 हैं, इसमें से 5 राज्यसभा में पारित हुए हैं। आज के अंतिम आलेख को देखते हैं और यहाँ पर इस आलेख में हमने दो अलग-अलग घटनाओं की चर्चा करी है और दोनों विज्ञान प्रौद्योगिकी से संबंधित हैं। पहली घटना अगर हम देखें तो स्क्रैमजेट इंजन का जो हॉट टेस्ट है वो एक तरह से 11 सेकंड का पूरा किया गया है। और साथ साथ अगर हम देखें तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में एक ट्राइसोनिक विंड टनल के बारे में निर्माण की प्रक्रिया दिख रही है। दोनों की हम प्रमुख रूप से चर्चा करेंगे। सामान्य तौर पर किसी भी तरह का अगर उपग्रह प्रक्षेपण होता है उनके संदर्भ में आप देखें तो इस तरह के जो भी तकनीक है रैमजेट की या स्क्रैमजेट की वो काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। क्योंकि आप ध्यान दें कि जब हम बात करते हैं सामान्य तौर पर जो भी आपके प्रक्षेपण किए जाते हैं उनमें ईंधन के साथ साथ आप देखें आपको जरूरत पड़ती है एक ऑक्सीडाइजर की, यानी ऑक्सीकारक के लिए। तो ऑक्सीकारक के रूप में आपको कहीं ना कहीं एक अलग से टैंक भरना पड़ता है। जो भी प्रक्षेपण में ईंधन उपयोग किया जाता है उसके जलने की जो स्थिति है, कंबसन की स्थिति है, वो ऑक्सीकारक के साथ ही होगी। और माना यह जाता है कि जो भी एक तरह से भार किसी भी प्रक्षेपण में ले जाया जाता है उसका 70% भार ऑक्सीकारक का रहता है। तो अगर आप ऐसा कर पाएं कि ऑक्सीकारक के रूप में ये जो ऑक्सीजन है इसको प्रमुख रूप से आप वायुमंडल से प्राप्त कर पाएं तो आपको ये 70% भार अलग से ले जाने की जरूरत नहीं है। और ऐसी स्थिति में आप जो भी उपग्रह ले जा रहे हैं उनका जो भार है वो बढ़ा सकते हैं, यानी जो पेलोड है वो आप ज्यादा भारी ले जा सकते हैं। वर्तमान स्थितियों में क्या है कि ऑक्सीकारक का जो भार है वो 70% जो भी पेलोड है उसको बना देता है। 30% आप देखें आपका ईंधन भी होगा और उसमें आपके जो भी उपग्रह वो भी होंगे। तो अगर ऐसा हो पाए कि अगर हम ऐसी तकनीक ले पाएं जहां पर ऑक्सीकारक के लिए जो ऑक्सीजन की स्थितियां हैं वो वायुमंडल से ले पाएं तो हम कहीं ना कहीं ये 70% भार को घटा सकते हैं। और यही स्थिति आप देखें तो रैमजेट तकनीक में प्रमुख रूप से उपयोग की जाती है। और रैमजेट तकनीक में होता यह है कि प्रमुख रूप से आप देखें जो वायु है उसका प्रवाह यहाँ पर उच्च गति में लाया जाता है और यहाँ पर ईंधन मिलाकर प्रमुख रूप से ईंधन का दहन किया जाता है। यहाँ पर जो भी ईंधन का दहन होता है उसके कारण आप देखें जो थ्रस्ट मिलता है या एक धक्का मिलता है उससे पूरा एक तरह से हमारा जो प्रक्षेपण यान है वो आगे बढ़ता है। तो ये जो तकनीक रैमजेट की है उसमें अगर हम देखें तो जो भी आसपास हमारे वायुमंडल की ऑक्सीजन है उसको एक तरह से ऑक्सीकारक के रूप में इकट्ठा किया जाता है, तो हमें अलग से ऑक्सीकारक ले जाने की जरूरत नहीं है। ये सामान्य रूप में आप देखें रैमजेट तकनीक है। इसी का थोड़ा विकसित रूप आप देखें हमारा कहलाता है स्क्रैमजेट। स्क्रैमजेट प्रमुख रूप से आप देखें तो ये तकनीक सुपरसोनिक पर काम करती है। तो सुपरसोनिक कंबसन अगर रैमजेट है उसी को हम स्क्रैमजेट कह देते हैं। यहां पर जो आपका दहन हो रहा है, जो ईंधन मिलाया जा रहा है, ऑक्सीकारक के साथ में, वो आप देखें कि जो दहन हो रहा है वो सुपरसोनिक स्पीड पर हो रहा होता है और यहां से जो गैस एक तरह से बाहर निकल रही है दहन के बाद, ये हाइपरसोनिक स्पीड में है। तो इस आधार पर जो स्क्रैमजेट इंजन होते हैं वो ज्यादा तेज एक तरह से थ्रस्ट या कह सकते हैं जो धक्का है वो प्रदान करते हैं। तो रैमजेट का एक सुधरा हुआ रूप अगर हम देखें तो स्क्रैमजेट कहलाता है। सामान्य तौर पर आप देखें कि जो भी जेट इंजन होते हैं वहां पर स्थिति यह रहती है, जैसे कोई भी जेट इंजन मान लीजिए प्रारंभ करता है अपनी गति तो वो शून्य से प्रारंभ करता है। लेकिन अगर हम रैमजेट की बात करें या स्क्रैमजेट की बात करें तो ये शून्य से प्रारंभ नहीं होंगे। जैसे अगर हम रैमजेट की बात करें तो ये तीन मैक यानी ध्वनि की तीन गुनी रफ्तार से एक तरह से अपने आप को प्रारंभ करते हैं और अधिकतम छह गुने तक जा सकते हैं और ध्वनि की छह गुनी रफ्तार तक एक तरह से काम कर सकती है। इसके ऊपर यानी हाइपरसोनिक अगर जाएगा तो रैमजेट की जो क्षमता है वो कम हो जाती है, हमें इसके ऊपर स्पीड ले जानी है और इसीलिए स्क्रैमजेट इंजन रैमजेट का सुधरा हुआ रूप एक तरह से कहलाता है। और यहां पर आप देखें माना यह जाता है कि सुपरसोनिक रूप में ईंधन का दहन होता है, जो हमने यहां पर बात करी, तो वो स्थिति एक तरह से आपकी क्या है, सुपरसोनिक है। और इसी आधार पर आप देखें कि ये हाइपरसोनिक स्थिति में भी काम करता है। स्क्रैमजेट की जो स्थिति है काम करने की प्रारंभिक वह ध्वनि की छह गुने से है और आगे चलकर यह ध्वनि के चौदह गुने तक एक तरह से गति से काम कर सकता है। तो रैमजेट इंजन का जो सुधरा हुआ रूप है वो स्क्रैमजेट है। इस तरह के इंजन भी हो सकते हैं जिनको डुअल मोड रैमजेट कहा जाता है, जहां पर रैमजेट के साथ साथ स्क्रैमजेट भी होता है। यानी यानी अगर ईंधन का दहन सबसोनिक स्पीड पर हो रहा है तो रैमजेट और सुपरसोनिक स्पीड पर दहन हो रहा है तो ये आपका हो जाएगा स्क्रैमजेट। तो ये दोनों ईंधन के जो प्रकार हैं वो प्रमुख रूप से आप यहाँ पर ध्यान रखें। महत्वपूर्ण बात है कि स्क्रैमजेट इंजन के संदर्भ में ये जो इसका हॉट टेस्ट होता है वो 11 सेकंड के लिए भारत ने अभी संपन्न किया है और ये महेंद्रगिरी में हमारा जो प्रोपल्सन रिसर्च कॉम्प्लेक्स है तमिलनाडु के तिरुनेलवेली में, वहां पर इसको संपन्न किया गया है। तो ये आने वाली प्रक्रियाओं में जैसा हमने बात करी कि जो भी हमारे एक तरह से प्रक्षेपण होते हैं उसमें ऑक्सीकारक का जो भार है वो हम हटा पाएंगे, कारण हम वायुमंडल से ऑक्सीजन प्राप्त करके जो भी दहन हो रहा होता है ईंधन का वो कर पाएंगे और ऐसी स्थिति में हमारे जो प्रक्षेपण है वो ज्यादा भार के हो पाएंगे। दूसरी सूचना अगर हम देखें तो ये विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में ये जो ट्राइसोनिक विंड टनल का एक तरह से यहाँ पर उद्घाटन किया गया है उसके संदर्भ में अगर हम इस विंड टनल की बात करें तो इस ट्राइसोनिक विंड टनल के माध्यम से तीन अलग-अलग गति की अवस्थाएं होती हैं, उनमें एक तरह से अनुसंधान किए जा सकते हैं। यानी अंतरिक्ष के जो मिशन है वो तीन अलग-अलग गति में कैसे काम करेंगे उस तरह का तंत्र इन टनल में विकसित किया गया है। और आप ध्यान रखें कि जो भी इसरो के द्वारा रॉकेट प्रक्षेपित किए जाते हैं या अंतरिक्ष यान होते हैं उनका जो मॉडल है वो एक तरह से यहाँ पर उपयोग किया जाता है कि प्रायोगिक स्थिति में अगर एक मान लीजिए टनल इस तरह से बनी हुई है और वहां पर हम ध्वनि की अलग-अलग गति पर यह देखते हैं कि रॉकेट इंजन या अंतरिक्ष यान कैसे व्यवहार करेगा, तो वास्तविक रूप में जब हम प्रक्षेपण करेंगे तो हम सही गणनाएं कर सकते हैं। प्रायोगिक परीक्षण अलग-अलग गति पर करने के लिए यह ट्राइसोनिक विंड टनल का एक तरह से उपयोग किया जाएगा।
160 मीटर लंबी है और आप देखें तो लगभग 504 मीटर चौड़ी है। इसरो का यह कहना है कि इस सुरंग में ध्वनि की गति का दशमलव दो गुना यानी अड़सठ मीटर प्रति सेकंड से लेकर ध्वनि का चार गुना यानी 1360 मीटर प्रति सेकंड की जो उड़ान है उस उड़ान के आधार पर परीक्षण किए जा सकते हैं। हमने इस विंड टनल के लिए ट्राइसोनिक शब्द उपयोग किया है, तो यहाँ पर जो परीक्षण किए जाएंगे वो ध्वनि की गति से काफी हद तक मिलते हैं। सोनिक मतलब ध्वनि की गति के साथ में है। तो अगर हम ट्राइसोनिक की बात करते हैं तो तीन गतियां यहाँ पर परीक्षण करने के लिए मिलती हैं। पहला, ध्वनि की गति से नीचे यानी सबसोनिक, ध्वनि की गति के बराबर यानी ट्रांसोनिक और ध्वनि की गति से ऊपर यानी सुपरसोनिक। तो तीनों गतियों में परीक्षण इस टनल में किए जा सकते हैं। आज के सत्र के आधार पर अब हम मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न, G20 भविष्य में सुरक्षा परिषद की भूमिका निभा सकता है। उपरोक्त कथन की समीक्षा भारत के परिप्रेक्ष्य में करें। पंद्रह अंकों का प्रश्न है, ढाई सौ शब्दों की सीमा के अंदर आपको इसका उत्तर लिखना है। उत्तर संरचना देखते हैं। भूमिका, सुरक्षा परिषद की वर्तमान भूमिका में अनिर्णय की स्थिति को बताएं। इसमें वीटो पावर का जो सिद्धांत है उसको आपको बताना है। मुख्य भाग में G20 की सुरक्षा परिषद से एक तुलना करके आप बताएं, जो हमने चर्चा किया है। भारत की इसमें क्या भूमिका है, या भारत G20 के माध्यम से अपनी भूमिका बढ़ाकर सुरक्षा परिषद की जगह पर G20 को कैसे आगे बढ़ा सकता है। आप ध्यान रखें, भारत G20 की वर्तमान में अध्यक्षता कर रहा है, इसीलिए भारत ये प्रयास कर पाएगा। निष्कर्ष में आप बताएं, G20 के माध्यम से सुरक्षा परिषद में सुधार की स्थिति मजबूत होगी, क्योंकि अगर भारत इस तरह के प्रयास करेगा और वो सफल होंगे तो आगे चलकर सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य को लेकर जो सुधार की स्थिति है उसमें भारत जा सकता है। आज के दूसरे प्रश्न को देखते हैं। खास सुरक्षा की स्थिति को स्थापित करने के लिए पात्रता की स्थिति की समीक्षा समय पर होना आवश्यक है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट के संदर्भ में उपरोक्त कथन की समीक्षा करें। पंद्रह अंकों का प्रश्न, ढाई सौ शब्दों की सीमा में आपको इसका उत्तर लिखना है। उत्तर संरचना देखते हैं। भूमिका, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट के संदर्भ में पात्रता विवाद को बताएं। जो जनसंख्या का 2011 का आंकड़ा लिया जा रहा है उसको आप संक्षिप्त में यहाँ पर बता सकते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट के प्रावधान प्रमुख रूप से आप बताएं, तभी आप बता पाएंगे किस तरह से यहाँ पर पात्रता तय की जाती है और वर्तमान विवाद प्रमुख रूप से है क्या। पात्रता की स्थिति की समीक्षा समय पर आवश्यक क्यों है वो आप बताएं, क्योंकि जनसंख्या बढ़ी है तो जो भी लाभार्थी उनकी संख्या बढ़ सकती है। तो इसी आधार पर जो हमने चर्चा करी है वो आपको बताना है कि ये आवश्यक क्यों है कि पात्रता की समय समय पर समीक्षा हो, जो जनसंख्या का आंकड़ा है उसको नवीन रूप में लेना चाहिए। निष्कर्ष में आप बताएं, खास सुरक्षा की स्थिति को स्थापित करने के लिए पात्रता की स्थिति की समीक्षा समय पर होने पर लाभार्थी की स्थिति का वास्तविक अनुमान मिलता है, जिससे पात्र व्यक्ति वंचित होने से बच जाता है। अगर मैं गरीबों में सबसे गरीब हूं तो मुझे एक तरह से अंत्योदय अन्न योजना का लाभ मिलना चाहिए। लेकिन अगर मेरी स्थिति की समीक्षा समय पर नहीं होगी और मुझे एक तरह से लाभ नहीं मिलेगा तो ये मैं पात्र होते हुए भी लाभ ना पाने की स्थिति में होऊंगा। तो उससे बचने का तरीका यही है कि पात्रता को लेकर जो स्थितियां हैं, जो जनसंख्या है, जो जनगणना का आंकड़ा है, वो नवीनतम रूप में हमेशा लिया जाए। हमने मुख्य परीक्षा के जिन दो प्रश्नों की चर्चा करी है उन प्रश्नों को आप लिखने का प्रयास करें। कोशिश करें कि जो कमेंट बॉक्स है वहां पर इस तरह के उत्तर को लिख के आप पोस्ट करें, जिससे कि तुलनात्मक रूप में अलग-अलग उत्तर प्राप्त करके जो भी उत्तर लिखने की स्थितियां हैं उसमें आप एक अंतर कर पाएं कि क्या उसमें और बेहतर सुधार हो सकता है। और आपकी सिविल सेवा में चयन का आधार मुख्य परीक्षा में आपके जो अंक हैं वो है, और उसके लिए मुख्य परीक्षा के उत्तर लेखन को लगातार आपको और जल्दी से जल्दी शुरू करने की आवश्यकता है। ये हमारा 10 दिसंबर 2022 का समाचार विश्लेषण है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S exam prep IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने अगर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।